तो गाइज आपको जान के बड़ी हैरत होगी कि B.A से ज़्यादा B.Tech वाले अब IAS अधिकारी बन रहे हैं। ये वीडियो मैंने पहले ही बता-, ब-, बनाई है कई बार, लेकिन कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट भी आपको मैं इसमें ऐड ऑन करूंगा जो शायद आपको नहीं पता है। तो नमस्कार दोस्तों, Career Adda channel में आपका बहुत बहुत स्वागत है। और पहली बार चैनल पे आप नए आए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करिए, ये आपका ही चैनल है। बेल आइकन को ज़रूर हिट करिएगा ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलती रहे। गाइस सबसे बड़ी बात मैं आप लोगों को एक चीज़ शेयर करना चाहता हूँ कि पहले एक टाइम ऐसे था, आज से हम लोग जब छोटे थे तो I think पंद्रह साल पहले आप कह लेते हैं, पंद्रह साल पहले, अ, बहुत क्रेज था कि रिक्शे वाले का बेटा B.A करके IAS बन गया, हलवाई का बेटा B.A करके IAS अधिकारी बन गया, आईपीएस अधिकारी बन गया, ट्वेल्थ फेल भी मूवी आप लोगों ने देखा। तो ऐसे में क्वेश्चन मार्क उठता है कि अब ऐसी कहानियाँ काहे नहीं सुनने को मिलती हैं, क्या इशू हो गया है कि ऐसी कहानियाँ मार्केट से आउट हो गई हैं। तो मैं आपको एक एग्जैक्ट चीज़ बता देता हूँ हुआ क्या है मार्केट में। टेक्निकल डिग्री वाले, लैक ऑफ गवर्नमेंट जॉब, देखो जो टेक्नोलॉजी ड्रिवन चीज़ें हैं, अ, चाहे वो B.Tech हो गया, पॉलिटेक्निक हो गया, एमटेक हो गया, ऐसे लोग इतने हाई क्वालिफिकेशन ले लेकर के बेरोज़गार घूम रहे थे। ऐसे में लोगों ने कहा कि चलो भैया बेरोज़गार घूमने से अच्छा IAS का मिशन फतेह करते हैं। अब पूरा टेक्निकल डिग्री लग गया IAS की प्रिपरेशन में। बोला कि भैया हम आईआईटी वाले, इवन दो आईआईटी वाले, ये परंपरा सबसे पहले आईआईटी वालों ने ये स्टार्ट की कि B.Tech करेंगे, उसके बाद यूपीएससी की तैयारी करेंगे, आईआईटी में पढ़ेंगे, यूपीएससी क्रैक करेंगे, उस ये परंपरा स्टार्ट कर दी। और फिर तो भैया टायर थर्ड इंजीनियरिंग कॉलेज वालों ने भी खूब करना शुरू कर दिया। ये बड़ा अच्छा, अ, पॉइंट है। अगर आप टायर थर्ड इंजीनियरिंग कॉलेज से भी पढ़ रहे हो, कोई लेना देना नहीं यहाँ पे कि भाई गवर्नमेंट जॉब की प्रिपरेशन, यहाँ पे एक अलग फंडा है, अलग तरीका है, तो चीज़ें अलग निकल के आती हैं। तो आपको समझना पड़ेगा कि भाई अगर आप गवर्नमेंट जॉब की प्रिपरेशन कर रहे हो तो वो चीज़ें किस तरह से निकल के आ रही हैं, किस तरह आप उसका यूटिलाइजेशन कर रहे हो और किस तरह वो चीज़ें आपके लिए बेहतर होंगी। ये सारी चीज़ें आपको समझने की, जानने की और उस पर एक्शन लेने की ज़रूरत है। हुआ क्या, धीरे धीरे, अ, रिप्लेस्ड हो गए। B.Tech वालों ने क्या किया, मेरिट इतनी हाई करने लगे कि आप देखे होंगे ट्वेल्थ फेल जो मूवी आई उसमें इंटरव्यू में कहता है कि हमारे पास आईआईटीएन है, हमारे पास, अ, बहुत सारे लोग हैं, आईआईटी वाले हैं, हमारे पास आईआईएम वाले हैं, तो हम B.A वालों को क्यों लेंगे, हमारे पास इतने इंटेलिजेंट लोग हैं। इंटरव्यू से B.A वाले बाहर होने लगे, बहुत तेज़ी से बाहर हुए। ऐसा नहीं कि सिलेक्शन नहीं होता, अभी भी B.A के बाद सिलेक्शन होता, टॉपर्स भी आते हैं, लेकिन आप देखोगे जो रेशियो है ना, पहले ऐसा होता था कि नब्बे परसेंट B.A वाले, दस परसेंट टेक्निकल डिग्री वाले, अब उल्टा हो गया है कि भाई टेक्निकल डिग्री वाले हावी हो गए हैं, टेक्निकल डिग्री वाले सबसे ज़्यादा आ गए हैं, B.Tech वाले सबसे ज़्यादा आ गए हैं। दस परसेंट भी I think नहीं बचे होंगे B.A and non tech degree वाले। बीकॉम करके कुछ लोग आते हैं, कुछ लोग B.A करके, कुछ लोग सीए करके, इस टाइप में आते हैं ग्रेजुएट होकर के। तो आपको डरने की ज़रूरत नहीं है कि भाई B.A के बाद स्कोप नहीं है। B.A के बाद भी मैंने देखा है कि, अ, B.A इंग्लिश से, एमए इंग्लिश से करने के बाद everyone, uh, in this field is doing very very well, ठीक है। लेकिन हाँ, टेक्निकल डिग्री ने कब्जा ज़रूर कर लिया किसी एग्जाम पे। यूपीएससी मतलब B.Tech कर दिया है। पहले ऐसा नहीं था कि भाई यूपीएससी क्रैक करना तो इंजीनियरिंग करना। अब लोगों ने एक पैटर्न बना लिया कि मुझे यूपीएससी में जाना, पहले मैं B.Tech पास आऊँगा होऊंगा, क्योंकि B.Tech में पढ़ाई का पैटर्न अलग है। अ, B.Tech में, B.Tech में एक चीज़ और होता है कि भाई जो लोअर स्टूडेंट भी होते हैं वो भी बड़े चालाक हो जाते हैं जब तक पास आउट होते हैं। जीवन जीने की कला और भी चीज़ों में बहुत सारे एक्टिव माइंडसेट हो जाते हैं, तो वहाँ से उनको बेनिफिट मिलता है जो चीज़ें, अ, नॉन टेक में नहीं है। एक B.A टॉपर जो बंदा और B.Tech एक, अ, थर्ड क्लास का स्टूडेंट जो हो ना, मतलब बिल्कुल गया गुजरा स्टूडेंट, उससे मिलवा दो तो भी बहुत चालाक होता है, उसको भी चीज़ें समझ में आती है कि कैसे जाना है, कैसे करना है, किस तरह से चीज़ें आगे जाएंगी, वो सारे डाउट उसको क्लियर होते हैं। तो गाइज आपको ये समझना पड़ेगा, तभी जाकर के आपका करियर आगे बढ़ पाएगा और चीज़ें आपके लिए बेहतर हो पाएंगी। वीडियो में इतना ही, और अगर आप इस पे कुछ कमेंट एड ऑन करोगे कि क्या ये सही है, क्या सच में B.A वाले गायब हो गए, अपना फीडबैक ज़रूर शेयर करिएगा। मुझे बहुत खुशी होती है जब आप लोग वीडियो पर अपना फीडबैक देते हो, तो मुझे लगता है कि आप, आप लोग सोशली, अ, जुड़े हुए हो चीज़ों पे, ठीक है। और जिनको भी करियर काउंसलिंग चाहिए उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जाकर देख लीजिएगा। जिनको भी बात करनी है बात कर सकते हो करियर से रिलेटेड, ठीक है। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.